नमस्कार दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर मनोर नामदेव और मेरे योटूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तों आज कलके यंग एज के लड़के या लड़कियों में या फिर बच्चों में अंडर्वेट या सारीरिक विकास बहुत ही कम देखने को मिलता है यानि कि दोस्तों उनका जो वेट होता है वो अंडर्वेट या फिर वजन की कमी कह सकते हैं या फिर यह कह सकते हैं कि जितनी एज और हैट के अनुसार अगर उनका वजन नॉर्मल वजन नहीं होता है नॉर्मल वजन से भी अगर कम वजन होता है तो वो अंडरवेट या वजन की कमी के सिकार की स्राणी में आते है जो लोग अंडरवेट की स्राणी में आते हैं जिनका वजन बहुत ही कम है दोस्तो तो दिखने में दुबले पतले दिखते हैं और उनकी personality भी ऐसे अच्छी नहीं दिखती हैं कपड़े भी ऐसे डिले डाले दिखते हैं और दिखने में ऐसे दूबले पतले इस तरह के दिखते हैं दोस्तों और उनके दोस्त भी उनका हसी मजाग उडाते हैं तो जिसके कारण दोस्तों जब हसी मजाग उडाते हैं उनके तो उनको सरम मैसूस होती है और वो मानसिक तनाव में या उनको ऐसे चिंता होने लग जाती है कि मेरा वजन बहुत ज्यादा कम है और वो ऐसे देर देरे तनाव में आने लग जाते हैं कई बार दोस्तों अगर जिनका वेट कम है अगर वो दूसरे दूसरे लोगों को देखता है जिनका weight बिल्कुल normal है personality fit है तो उनको देखकर भी उनको दुक होता है कि खास मेरा भी ऐसा वजन होता या मेरे भी ऐसी personality होती अब बात करते हैं weight कम होने के क्या क्या कारण है और इसके साथ क्या क्या लक्सन है और अगर weight कम होता है तो क्या risk factor है और इसके बाद मैं आपको ऐसी medicine बताऊंगा जिसके use करने से आपका weight है वो बहुत ही जल्दी बढ़ जाएगा और आपके अंदर एक stamina बढ़ जाएगा और आपकी good personality दिखने लग जाएगी और आपके दोस्त जो पहले मजाक करते थे वो ही आपसे पुछेंगे कि ऐसा कौन सा treatment आपने लिया जिससे आपका इतना तेजी से weight gain कर लिया सबसे पहले अपन ये जानते हैं कि body का weight है वो under weight में कैसे आता है आपको कैसे पता चलेगा कि आप under weight की training में आते हैं या normal है या फिर आपको obesity है तो दोस्तों उसके लिए weight calculate करने के लिए BMI मतलब body mass index जो होता है उस आदार पे पता चलता है कि आप under weight की training में आते हैं या फिर आपका weight normal है तो उसके लिए दोस्तों अगर BMI अगर आपका 18.5 से लेके 25 तक अगर है आपका मतलब अगर आपका BMI 18.5 से लेके 25 तक आता है तो आप normal weight की training में आते हैं और अगर आपका 18.5 से अगर कम आता है BMI तो आप under weight की training में आते हो मतलब आप में weight की बहुत जादा कमी है और इसके अलावा दोस्तों अगर 25 से अगर उपर आती है BMI तो आप obesity में या फिर overweight में आते हो तो इस परकार दोस्तों BMI से हम पता लगा सकते हैं कि आप under weight में हो या normal हो या obesity हो इसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों under weight होने के क्या क्या कारण है मतलब ऐसे कौन-कौन से कारण है जिससे आपका under weight है वजन कम है और वजन बढ़ता नहीं है या फिर आपका वजन लगातार गड़ता जा रहा है इसमें पहला कारण है दोस्तों family cause अगर किसी के family में PD दर PD अगर under weight या फिर दुबला पतलापन आ रहा है तो दोस्तों ये भी एक cause है अगर family में अगर ऐसे चल रहा है तो उस कारण से भी weight कम हो सकता है दूसरा कारण है दोस्तों high metabolism मतलब जिनका weight कम है और वो high मात्रा में अगर high calorie या energy लेता हो अपने बोजन में फिर भी उनका वजन नहीं बढ़ता हो तो दोस्तों उसको high metabolism बोलता है इसके लावा दोस्तों ऐसे लोग हैं जिनको high calorie या high energy की जरूत है जैसे दोस्तों sports में है या फिर runner है या फिर दोस्तों जो hard worker है उनको high मात्रा में energy चाहिए फिर भी दोस्तों अगर वो कम मात्रा में अगर calorie लेते हैं वो बोजन कम करते हैं तो दोस्तों उनका भी weight देरे-देरे कम होता है और बढ़ता नहीं है कई बार दोस्तों ये भी देखा गया है अगर किसको लगातार diarrhea या दस्त लगती हो या फिर vomiting लंबे टायम से अगर vomiting होती हो या फिर उनकी भूग की कमी हो मतलब भूग नहीं लगती हो proper तो दोस्तों वो भी underweight की स्रैने में आते हैं उनको भी उनका भी दिरे-दिरे वजन क कम होने लगता है कि डाइबिटीज है तो सुगर राया तो वेट लौस होता है इसके लाव दोस्तों अगर थाइरोड है तो थाइरोड की वज़े से भी वेट लौस होता है और इसके लाव दोस्तों अगर लिवर प्रॉबलम है या digestive system में अगर कोई problem आती है तो उस करण से भी आपका वजन है वो दिरे-दिरे गटने लगता है और आप वेट गेन नहीं कर सकते इसके लावा दोस्तों mental illness होने के कारण भी वेट गेन नहीं हो पाता है जैसे कि दोस्तों अगर depression है या किसी को तनाव है या फिर anxiety है या फिर दोस्तों OCD, obsessive, compulsive disorder बोलते हैं इसको अगर यह समस्या है तो इस कारण से भी दोस्तों weight gain नहीं होता है इसके लावा दोस्तों अगर aluminum के बरतन में अगर खाना खाते हैं या खाना पकाते हैं तो जो aluminum एक metal होता है जो सरीर में जाकर बहुत नुक्सान पहुंचाता है और उस कारण से भी सारीरिक कमजोरी भी आती है और weight gain में भी कमें आती है इसके बाद बात करते हैं दोस्तों जिनका weight कम है या जो underweight की सेनी में आते हैं तो उनको कौन-कौन सी समस्या का सामना करना पड़ सकता है तो दोस्तों इसमें सबसे पहली समस्या है अगर आपका weight अगर कम है तो आप सारीरिक तोर पे कमजोर होंगे जिरोदक समता अगर कमजोर है तो उस कारण से आपको बार-बार infection होगा आपको बार-बार सर्दी जुकाम लग सकता है आपके tonsillitis हो सकते हैं या फिर दोस्तों बार-बार आपको fever की समस्या हो सकती है इसके लाव दोस्तों अगर nutrition की कमी के कारण भी दोस्तों underweight की सेनी में आते हैं क्योंकि जो लोग proper nutrition नहीं ले पाते हैं तो उनका भी वजन दिरे-दिरे कम होने लगता है तो दोस्तों अगर proper nutrition अगर बोड़ी को नहीं मिलता है तो दोस्तों एनीमिया की condition आती है मतलब खून की कमी हो जाती है सरीर में जब दोस्तों एनीमिया के अगर आप सीकार होते हो तो आपको सरीर में कमजोरी महसूस होती है ठकावट महसूस होती है चकर आने लगते हैं आपको आलस आने लगता है पड़ाई में मन नहीं लगता है कोई भी काम करते हो तो जल्दी ठक जाते हो तो इस परकार आपको एनीमिया की शिकायत रहती है और जिन महीलाओं में infertility की समचया भी आ सकती है मतलब ने संतान तक का भी सिकार होना पड़ सकता है और इसके लावा pregnancy में भी problem आती है इसके लावा दोस्तों अगर अपन अंडरवेट की बात करें जिनका वजन कम है तो उनको दोस्तों बालों की भी समचया हो सकती है बाल जड़ने लग जाएंगे और दातों में problem होईगी दात दर्द करने लग जाते हैं इसके लावा दोस्तों अगर proper nutrition नहीं मिलता है तो सारी रिक तोर पे दोस्तों मास पेशियों को मजबूती नहीं मिलती है हडिया भी कमजोर रहती है और height भी नहीं बढ़ती है proper अगर जिनका भी वजन कम है तो उनको osteoporosis की सिकायत हो सकती है मतलब हडिया कमजोर होने लग जाती है तो दोस्तों जो भी मैंने underweight या वजन कम होने के जो कारण बताए हैं दोस्तों इस कारणों से अगर पता चलता है अगर आपका वजन कम है आप underweight की सेनी में आते हैं दोस्तों तो इसकी risk factor बहुत ज़्यादा है अब बात करते हैं treatment की दोस्तों अगर weight कम है तो उसके लिए homeopathy में ये कैसा weight gainer आता है जिसके use करने से आपका वजन है वो बहुत तेजी से बढ़ता है और आप एक normal condition में आ जाते हैं जैसे पहला दिखते थे वैसा पहले कितरा आप दिखने लग जाओगी और आपकी personality है वो बिल्कुल change हो जाएगी और आपके अंदर stamina बढ़ जाएगा और इसके साथ साथ अगर आपके मानसिक तनाव है वो भी मिट जाएगा और आप बिल्कुल अच्छा feel मैसूस करऊंगी मेरे पास ऐसे कहीं लोग आये जिनका वजन बहुत ही कम था और उन्होंने कोई दूस होमियोपेति की अगर आप मेडिसन यूज करते हो तो आपका वजन है वो देरे देरे बढ़ने लगता है और जब आप मेडिसन बंद करते हो तो आपका वजन वहीं पे रहता है वापस गड़ता नहीं है तो अब बात करते हैं वो कौन सी मेडिसन है जिससे वेट बढ़ता ह तो दोस्तो होमियोपेती में सबसे popular medicine है वो है दोस्तो होमियोपेती की alpha malt जो आप देख रहे हो ये alpha malt को दोस्तो weight gainer भी कहा जाता है दोस्तो इस alpha malt को यूज करने से आपको आपका जो वजन है वो बिलकुल normal हो जाएगा और जो जैसा पहले था वजन वैसा हो जाएगा और alpha malt यूज करने से आपके जो पाचन तंत्र है उनको मजबूती परदान करता है उनको ठीक करता है और जो आपकी हडिया है मासपेशिया है उनको भी मजबूती परदान करता है और इसके लाव दोस्तो जो आपके सारीरी कमजोरी है या मानसिक कमजोरी है मानसिक तनाव है उसको भी ठीक करता है और आपके सरीर में वाइटिलिटी और इस्टेमिना को बढ़ाता है अब बात करते हैं अलफा माल्ट को यूज कैसे करें इसको कैसे लें दोस्तो तो दोस्तो अलफा माल्ट को आप दो चमस सुबह और दो चमस साम को लेने दोस्तो अगर इस अलफा माल्ट को आप लगातार यूज करते हो रेगुलर लेते हो तो आपका वजन है वो देरे-देरे बढ़ने लग जाएगा और आप पहले जैसा नॉर्मल दिखने लग जाओगे इसके लाओ दोस्तों दूसरी मेडिसिन है ऐलफा-एलफा-क्यू दोस्तों होमियोपेती में ऐलफा-एलफा अगर आपको कोई भी प्रोबलम है तो वो भी ठीक होगी इसके लवा दोस्तों अगर आपको वेट इससे भी जल्दी बढ़ाना है तेजी से अगर आपका वेट गेन करना है तो साथ में आपको एक्सिसेज भी करनी है योगा करना है और आप अपनी डाइट में कुछ vegetables वगरा साथ में add करना है जैसे आप खजूर, बादाम calcium और iron आपको add करना है जिससे आपका weight है वो बढ़ने लग जाएगा इसके अलवा अगर aluminum के बरतन में अगर खाना पकाते हैं या खाते हो तो वो भी आपको बंद करना है क्योंकि aluminum में एक metal होता है जो सरीर को बहुती नुक्सान पहुंचाता है इसके बाद अगर आपका वजन बहुत जादा कम है तो आपको थोड़ा थोड़ा करके खाना खाना है, एक साथ खाना कभी नहीं खाना है आप small quantity में दिन में तीन बार या चार बार खाना खा सकते हो जिससे आपका weight है वो बढ़ने लगता है तो दोस्तो मेरे द्वारा दी गई जानकारी weight gain के लिए अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस video को ज़्यादा से ज़्यादा share कीजे, like कीजे और अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजे और bell icon बटन को जरूर दबाईए अगले next topic में मिलेंगे दोस्तो धन्यवाद